तो लॉकडाउन खुल चुका है, बिजनेसेस सब शुरू हो गए, लेकिन बिजनेस नहीं हो रहा, कस्टमर नहीं आ रहे। तो इससे बिजनेसमैन जो है वो काफ़ी फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं। तो इसका सोल्यूशन क्या है? तो इस वीडियो में आज हम देखेंगे complete problem, in depth problem की ये क्या प्रॉब्लम है, क्यों कस्टमर नहीं आ रहे, क्यों बिजनेस शुरू होने के बाद भी बिजनेस नहीं हो रहा, और अंत में इसका 100% सोल्यूशन हम इस वीडियो में बताएंगे। तो अगर आप अपने बिजनेस के बारे में सीरियस हो तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। इस वीडियो में हम कोई भी बिजनेस के बारे में कोई फालतू टेक्निक्स या ऐसे कोई बकवास नहीं करेंगे जो मोस्ट ऑफ यूट्यूब वीडियोस जो है, जो ग्रो योर बिजनेस वाले जो यूट्यूब वीडियोस है उसमें हम देखा जाता है कि वो लोग वही घिसी पिटी कॉमन चीज़ें बोलते हैं कि मार्केटिंग करो, सेल्स करो, अपना जो है कस्टमर को अच्छा एक्सपीरियंस दो, ये सब बकवास नहीं। ये लॉकडाउन के बाद जो प्रॉब्लम हुआ है उसके हिसाब से आप कैसे अपने बिजनेस को फिर से ग्रो कर सकते हो, और ग्रो क्या उसके जो नॉर्मल जो ग्रोथ है उसके अलावा आप इसको एक अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट करके उससे आप कैसे फ़ायदा निकाल सकते हो, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे और 100% सोल्यूशन देंगे। अगर आपको वीडियो के एंड तक ऐसा सोल्यूशन नहीं मिलता है तो इस वीडियो को आप डिसलाइक करना, और अगर आपको प्रॉपर सोल्यूशन मिलता है और ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल होता है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसका सोल्यूशन समझने के लिए सबसे पहले हमें इस प्रॉब्लम का सोर्स समझना पड़ेगा। तो प्रॉब्लम का सोच क्या है, आपके कस्टमर्स, आपके एम्प्लॉयज़ के मन में क्या प्रॉब्लम है, वो क्यों आपके ऑफिस पे, आपके शॉप पे, आपके रेस्टोरेंट पे वो क्यों आने से कतरा रहे हैं। तो इसमें सबसे पहली चीज़ है, जो आपके कस्टमर की बात करें तो सबसे पहली चीज़ है द फियर ऑफ इन्फेक्शन, यानी उन्हें डर है कि वहाँ पे इन्फेक्शन हो सकता है। अब इन्फेक्शन को अगर हम नैरो डाउन करेंगे, दो सोर्स है। एक तो आपके बिजनेस पे, आपके काउंटर पे, आपके जो रेस्टोरेंट में जो लोग होते हैं उन लोगों से इन्फेक्शन हो सकता है, लेकिन वो हम जो ग्लव्स है, मास्क है, सैनिटाइज़र है, इससे हम सॉल्व कर सकते हैं, उससे वो चीज़ सॉल्व है। अभी दूसरा जो मेन प्रॉब्लम है वो है कि आप, आपकी जो प्रॉपर्टी है, आप अगर कस्टमर आएंगे तो आप जहाँ पे समझो शॉप है तो शॉप पे डेस्क पे वो लोग हाथ लगाएंगे, अंदर चल के आएंगे, आपके जो चीज़ों को वो लोग हाथ लगाएंगे, आपको पैसे देंगे, बिल लेंगे, आप अगर रेस्टोरेंट है तो आपकी कुर्सियों पे बैठेंगे, आपके टेबल फर्नीचर को हाथ लगाएंगे, तो उस पे सो, उस, उसके लिए क्या सोल्यूशन है? सैनिटाइज़र हम उस पर नहीं मार सकते, उस पर हम हर कस्टमर आने के बाद एक कस्टमर हाथ लगा के गया, हर बार हम उसके ऊपर ये नहीं मार सकते। तो ये दूसरा एक बड़ा प्रॉब्लम है कि कस्टमर के फियर में जो है, ये कस्टमर के मन में जो है फियर है, फियर ऑफ इन्फेक्शन, कि यहाँ पे इस प्रॉपर्टी में हम जाएंगे तो वहाँ पे हमें इन्फेक्शन हो सकता है। तो अभी हमें प्रॉब्लम समझ गया तो ये प्रॉब्लम है, इसे हमें सॉल्व करना है। अगर ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती तो क्या प्रॉब्लम है फिर? तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, फिर कस्टमर पहले की तरह आ सकते हैं, पहले की तरह लेन देन हो सकता है, पहले की तरह पूरा सिस्टम चल सकता है। तो इसके लिए जो है हम सोल्यूशन एनालाइज करेंगे। तो अब हमें ऐसा सोल्यूशन चाहिए इसको काउंटर करने के लिए कि हैंड सैनिटाइज़र और जो ग्लव्स है, मास्क है, उससे चलो लोगों का तो प्रॉब्लम हुआ कि आपके शॉप में या इसमें आपके जो एम्प्लॉयज़ या वो है वो उन उनके ऊपर उनको जो है इन्फेक्शन स्प्रेड नहीं कर सकते, उन्होंने तो सब पहना हुआ था। लेकिन आपके दुकान पे, आपके शॉप पे, रेस्टोरेंट पे, आपके मॉल पे, जहाँ पे भी, तो उसके पहले दूसरे भी कस्टमर आके गए, वो भी आपके प्रॉपर्टी में आके जा चुके हैं। तो हर कस्टमर आने के बाद हम उसको बार बार स्टेरिलाइज तो कर नहीं सकते, पूरे प्रॉपर्टी को, फर्नीचर को, इस पर हम पानी और केमिकल वहाँ पे लगा नहीं सकते। कुछ कुछ चीज़ों पे जो बिल है, जो पेपर वर्क है, जो चीज़ें हैं जो लोग हाथ लगाते हैं, तो इसके लिए हमें ऐसा सोल्यूशन चाहिए जिस पे हम, जो हम रेगुलरली बार बार कर सके, हमारे पास जो इसका मतलब ईजिली हो सके, इसमें पानी और इसका इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। दूसरा है इसका, इस चीज़ को अपन हम हर एक चीज़ पे इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि पेपर है, वुड है, फोम है, इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें हैं, इस सब पे हम पानी यूज़ नहीं कर सकते, उसके लिए कुछ सोल्यूशन चाहिए। और, और एक है जो केमिकल, समझो हम ज़मीन पे भी केमिकल यूज़ करते हैं, तो केमिकल और पानी हम यूज़ करेंगे तो उसमें रिकरिंग कॉस्ट आता है, केमिकल के बॉटल ख़त्म हो जाएंगे, आपको केमिकल बार बार हर एक कस्टमर के बाद वो पॉसिबल नहीं है, आपको रिकरिंग कॉस्ट बैठ जाता है। तो ऐसे प्रॉब्लम का क्या सोल्यूशन है? इस प्रॉब्लम के हिसाब से एक ही सोल्यूशन है, जो एक ही टेक्नोलॉजी है जिससे आप अपने प्रॉपर्टी को चाहे जितनी बार स्टेरिलाइज कर सकते हो ईजिली, बिना पानी, बिना केमिकल के और बिना किसी रिकरिंग कॉस्ट के, जो है यूवीसी। अभी यूवीसी एक ऐसी यूनिक टेक्नोलॉजी है जो ये कोरोना वायरस है उसी टाइम पे इस टेक्नोलॉजी पे रिसर्च और ये डेवलप हो चुकी है अभी, और ये काफ़ी सारे बिजनेसेस इसको ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं। तो यूवीसी से क्या है कि इससे कोई पानी, कोई केमिकल यूज़ नहीं होता, इसमें रिकरिंग कॉस्ट नहीं है। जैसे कि केमिकल अगर आप यूज़ कर सकते हो, करते हो तो उसमें आपको रिकरिंग कॉस्ट हर हफ्ते, हर महीने, हर दिन जितने जैसे आपके प्रॉपर्टी है उस हिसाब से आपको केमिकल बार बार खरीदना पड़ता है। इसमें कुछ नहीं, बस वो लाइट की तरह होता है। लाइट समझो पेपर हो, फोम हो, कुछ भी हो, सोफ़ा हो जिस पे आप पानी नहीं मार सकते, हर एक चीज़ पे आप ये घुमा सकते हो। खाने की चीज़ों पे भी आप घुमा सकते हो, आप इलेक्ट्रॉनिक्स पे भी घुमा सकते हो। इसको बस घुमाने से क्या हो जाता है कि दो चीज़ें हो जाती है, एक तो आपको स्टेरिलाइजेशन मिल जाता है, दूसरा कस्टमर को भी दिखता है कि ये प्रॉपरली प्रॉपर्टी स्टेरिलाइज हो रही है। तो इससे क्या है कि दोनों साइड से आपका जो है, जो प्रॉब्लम जो है बिजनेस का, ये सॉल्व हो सकता है। इस पर हम और इन डिटेल बात करेंगे कि यूवी के ऊपर यूवीसी आप किस तरह से यूज़ कर सकते हो। एक मतलब इसमें आपके लिए अभी नई टेक्नोलॉजी होगी, क्योंकि ये नई, सच में नई टेक्नोलॉजी है, लेकिन ये प्रूवन है। जितना डेटॉल प्रूवन है उतनी ये भी प्रूवन है। इसके पास भी 99.9% जो है उसके सर्टिफिकेट्स आ चुके हैं अभी, यूवीसी वाइडली एक्सेप्ट हो चुकी है और काफ़ी जगह पे इंडिया में ऑलरेडी यूज़ हो रही है ये, काफ़ी दुकानें, काफ़ी शॉप्स ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं इसको। अब लेकिन रुको, यूवीसी को यूज़ करना इतना आसान नहीं है। यूवीसी टेक्नोलॉजी जो यूवीसी डिवाइसेस है उनमें ऑलरेडी असली और फेक में आपको अंतर करना आना चाहिए, बिकॉज काफ़ी सारे फेक डिवाइसेस भी है। तो आपको सबसे पहले जो सर्टिफाइड है, प्रॉपर जो डिवाइसेस है, जिसके साथ टेस्ट सर्टिफिकेट आपको मिले, जिसके साथ बाकी रिकमेंडेशन लेटर, सर्टिफिकेशन हो कि ये इसका प्रूफ हो कि ऑलरेडी यूज़ हो रहा है, वैसे आपको प्रॉपर जो ब्रांडेड वो आपको लेने यहाँ पे ज़रूरी है। बिकॉज अगर आप बिन ब्रांडेड या बिन ये लेते हो, समझो अगर वो असली है भी, काम भी करता है, लेकिन आप कस्टमर्स को कैसे गारंटी दोगे? कस्टमर तो आपसे सर्टिफिकेट मांगेंगे, आपको वो सर्टिफिकेट भी लगाना पड़ेगा कि भाई हम लोग जो यूज़ कर रहे हैं वो इतना इतना सर्टिफाइड ये है।
क्योंकि सर्टिफिकेट जो प्रोडक्ट है, प्रॉपर सर्टिफाइड प्रोडक्ट है, तो इसके दो फायदे होते हैं। कल जाके कुछ बैन होता है, कुछ होता है, तो आपके पास तो सर्टिफिकेट है, आपका ये गारंटी है, आपको कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। और दूसरा, आपके कस्टमर्स भी अगर आपके आपके कस्टमर्स भी आपसे प्रूफ मांगे कि आप जो यूज़ कर रहे हो, आप जो ये कर रहे हो, उसका सर्टिफिकेट क्या है, उस, उसका, उस, उसका जेन्युइननेस क्या है, कि आप कैसे बोल सकते हो कि ये जेन्युइन है। तो आपके पास डायरेक्टली ये है कि भाई हम लोग जो यूज़ कर रहे हैं जेन्युइनली सर्टिफाइड चीज़ यूज़ कर रहे हैं, और इसके वजह से आपकी प्रॉपर्टी भी एक तरह से सर्टिफाई हो जाती है कि ये प्रॉपर स्टेरिलाइज्ड और क्लीन प्रॉपर्टी है, यहाँ आके आपको इन्फेक्शन नहीं होगा। तो अब इसके बारे में हम इन डिटेल थोड़ा समझेंगे कि ये क्या है, आप कैसे यूज़ करना है और कैसे आप अपनी प्रॉपर्टी इंस्टेंटली स्टेरिलाइज कर सकते हो। तो यूवीसी में जो स्टेरिलाइजर्स है उसमें तीन टाइप के स्टेरिलाइजर्स आते हैं। एक होते हैं कि ये जैसे आप देख सकते हो कि ये पोर्टेबल्स, ये हैंड हेल्ड स्टेरिलाइजर्स है, इन्हें आप हाथ में पकड़ सकते हो और आपका फर्नीचर हो, डेस्क हो, रिसेप्शन टेबल हो या आपके जो इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट्स हो, चाहे उस पर आप घुमा सकते हो। दूसरा टाइप है ये जो box type sterilisers. Box type जो होते हैं फ्रूट्स है, मास्क है, या जो ऐसी कोई चीज़ें हैं, मोबाइल है, वॉलेट है, जो आप इस बॉक्स के अंदर रख सकते हो, उसके लिए बॉक्स होता है। और जो तीसरा टाइप का जो स्टेरिलाइजर है वो है फुट स्टेरिलाइजर। तो फुट स्टेरिलाइजर जो होते हैं, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे दो पैरों के निशान है, यहाँ पे जो भी लोग आपके शॉप या बिजनेस या ऑफिस या जिसमें जो उसके अंदर आते हो उसके एंट्रेंस पे ये लगा होता है, वहीं पे लोग इसके ऊपर स्टेप करते हैं और उनके जो फुटप्रिंट है, उसके उनके जो शूज़ है या फुटवेयर है वो स्टेरिलाइज हो जाता है। तो जैसे कि अगर ये ना हो तो हर कस्टमर आने के बाद आप थोड़ी उसको आपकी प्रॉपर्टी को स्टेरिलाइज कर सकते हो पानी या केमिकल से, कि हर कस्टमर आने के बाद इन्फेक्शन के चांसेस होते हैं, उसको आप हर बार स्टेरिलाइज करोगे। तो उसके बदले ये होता है कि ये कस्टमर आते ही जो आपके शॉप के अंदर इन्फेक्शन आने के चांस ही नहीं। तो ये सब यूज़ करने के बाद आप अपने कस्टमर्स को गारंटीड बोल सकते हो कि भाई this is a UV sterilise facility, इसमें इन्फेक्शन के चांसेस नहीं है। तो चलो अभी आपने समझो यूवीसी डिवाइसेस ले लिए, आपके शॉप पे, आपके बिजनेस पे आपने सभी डिवाइसेस लगा दिए, आप बार बार हर बार जब चाहे आप स्टेरिलाइज कर रहे हो easily, without water, without chemicals, without any recurring cost. लेकिन ये सिर्फ आधा काम है, अभी आधा काम और बाकी है। बाकी आधा काम ये है कि आपको अभी कस्टमर्स को बताना होगा कि आप तो अंदर स्टेरिलाइज कर रहे हो, लेकिन कस्टमर को कैसे पता कि आप इतना स्टेरिलाइजेशन कर रहे हो और वो इन्फेक्शन फ्री है। तो कस्टमर्स तक आपको ये बात पहुंचानी होगी। ओके, अभी इसके दो तरीके हैं, दो दोनों साथ में करने होंगे। पहला तरीका ये है कि ये अगर सब आप प्रॉपर कोई सर्टिफाइड यूवी स्टेरिलाइजर लेते हो, जैसे कि ये वाला यूवी स्टेरिलाइजर है, ये इसका यूवीलाइजर इसका ब्रांड है, या फिर ब्लू कैट, ऐसे दो तीन ब्रांड है जो प्रॉपरली Self establish properly establish brand है इस चीज़ में और काफ़ी जगह पे यूज़ हो रहे हैं। तो इनके साथ आपको ये स्टिकर मिलेगा। तो ये जो स्टिकर आप देख सकते हो, इसे आप अपने शॉप या आपके रेस्टोरेंट, आपके होटल, आपके उस रिसेप्शन एरिया में इसे लगा सकते हो। इसे क्या होता है कि कस्टमर आते ही उसे दिख जाता है कि ये यूवी स्टेरिलाइज्ड है। अभी सिर्फ इससे भी काम नहीं होगा, इसके साथ आपको और एक चीज़ कपल करनी होगी जो है कि आपको व्हाट्सएप के जो बैनर्स होते हैं या फिर पैम्पलेट्स, उस पर भी आपके दुकान का नाम या आपके शॉप का, आपके बिजनेस का जो भी है उसका नाम आपको ये करना पड़ेगा। और उसके साथ जो है पैम्पलेट में या फिर व्हाट्सएप पैम्पलेट में कि भाई ये ये शॉप है, ये हमारे ऑफर्स है और हम लोग this is a UV sterilised facility, इस पर इन्फेक्शन का कोई चांस नहीं है, हमारे पास सर्टिफाइड है ये 99.9% डिसइंफेक्शन के लिए, तो आप यहाँ पे बेझिझक आ सकते हो। तो इस तरह तरह से जब आप ये करोगे तो क्या हो जाएगा कि कस्टमर तक ये बात पहुंचेगी कि भाई ये बिजनेस, ये वाली प्रॉपर्टी यूवी स्टेरिलाइज्ड है, हम यहाँ पे बिंदास जा सकते हैं। तो ये सिर्फ यूवी स्टेरिलाइजेशन करना ज़रूरी नहीं है, उसके साथ में जो आप पूरा जो डिसइंफेक्शन सिस्टम लगाओगे उसके साथ में आपको ये भी बताना है कि भाई कस्टमर तक ये पहुंचाना है कि हम this is a UV sterilise facility, हम ये सब कर रहे हैं। और वो सब दोनों जब मिलके एक साथ होगा तो क्या होगा कि बाकी बिजनेसेस आपके जो कॉम्पिटिटर्स है वो सब बंद है, तो और कस्टमर्स को उस चीज़ की, आपका जो भी प्रोडक्ट या सर्विस हो उस चीज़ की ज़रूरत तो है, और लेकिन वो डिसइंफेक्शन और उस वजह से बाहर नहीं निकल पा रहे। तो ये आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी भी बन सकती है और अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी बन सकती है, बिकॉज आपके सभी कॉम्पिटिटर्स के पास लोग नहीं जा सकते, तो वो लोग भी आपके पास आने के अच्छे खासे चांसेस चांसेस है कि इट्स लाइक कि वो शुरू हो चुके हैं लेकिन वहाँ पे हम जा नहीं सकते, लेकिन यहीं पे हम जा सकते हैं। तो ऐसा हो जाए कि उनका बिजनेस भी आपको मिल सकता है, तो ये एक बड़ी अपॉर्चुनिटी भी है। तो इस तरह से अगर आप प्रॉपर टेक्नोलॉजी यूज़ करो और वो टेक्नोलॉजी यूज़ करने के बाद लोगों तक ये बात पहुंचाओ कि भाई हमारा बिजनेस टोटली 100% सेफ है, हम लोग ये ये चीज़ यूज़ करते हैं, इस ये भी सर्टिफाइड चीज़ है, आप यहाँ पे बेझिझक आ सकते हो, आपको इन्फेक्शन होने के कोई चांसेस नहीं है। तो आपको अपना खोया हुआ बिजनेस एज वेल एज जो नया बिजनेस जो आने वाला है, जो आप क्योंकि आपके कंप्यूटर्स भी बंद है, वो बिजनेस भी आपको मिल सकता है अगर आप ये प्रॉपरली इस अपॉर्चुनिटी को इसे यूज़ करो। तो अगर आपको कोई इसमें डाउट हो या फिर इससे भी आपका अगर काम ना हो तो आप कमेंट्स में ज़रूर लिखना, हम उसका रिप्लाई रिसर्च करके प्रॉपर आपको उसके भी रिप्लाई बनाएंगे। उसके अगर आपको business strategy चाहिए, अगर ये आप इससे आपका काम नहीं हो रहा है तो हम लोग उसमें स्ट्रेटेजी में भी हेल्प करेंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो ज़रूर लाइक करें। Thank you.